स्टूडेंट, ok biology में एक बार फिर से आपका स्वागत है। हम इस वीडियो में पढ़ेंगे कुछ महत्वपूर्ण वाक्य के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें हम सबसे पहले प्लाज्मिड को पढ़ने वाले हैं। देखिए, प्लाज्मिड है वो जीवाणु कोशिका में पाए जाने वाला एक वर्ताकार द्विरज्जु डीएनए है, जिसका हम वाहक के रूप में इस्तेमाल करते हैं। तो इसके बारे में एक महत्वपूर्ण एक संशोधित या रूपांतरित प्लाज्मिड PBR322 के बारे में भी चर्चा करने वाले हैं और किस तरह से इसके Selectable मार्कर्स को हम काम लेकर पुनर्योजी और अपुनर्योजी में भेद करेंगे वो भी अपन देखने वाले हैं। तो सबसे पहले देखिए कि जो प्लाज्मिड होता है ये एक छोटा वर्ताकार डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है, द्विरज्जुवी डीएनए होता है, जो जीवाणु कोशिका में गुणसूत्री डीएनए के अतिरिक्त पाया जाता है। ये हम पढ़ चुके हैं। इसमें स्वयं प्रतिकृति की क्षमता पाई जाती है। इसकी बहुत महत्वपूर्ण विशेषता है कि ये स्वतंत्र रूप से प्रतिकृति कर सकता है और इसी गुण के कारण हमने इसको वाहक के रूप में इस्तेमाल किया है। प्लाज्मिड को जीवाणु से आसानी से अलग किया जा सकता है। इसमें विजातीय डीएनए को आसानी से जोड़ा जा सकता है और पुनः स्थानांतरण किया जा सकता है। तो ये प्लाज्मिड के गुण है कि हम जीवाणु से इसको आसानी से निकाल सकते हैं, फिर जो वांछित या विजातीय डीएनए है उसको आसानी से इसमें जोड़ भी सकते हैं और फिर पुनः इसको परपोषी कोशिका में स्थानांतरित भी कर सकते हैं। अतः प्लाज्मिड वाहक के रूप में बहुत उपयोगी है। प्राकृतिक प्लाज्मिड में स्वयं प्रतिकृति की सीमित क्षमता होती है। सीमित का मतलब है उसमें जो प्रतिकृति की क्षमता होती है वो एक कंट्रोल प्रक्रिया होती है, सीमित होती है। अतः प्रयोगशाला में ऐसे रूपांतरित प्लाज्मिड बना लिए गए हैं जिनमें प्रतिकृति की अपार क्षमता होती है, यानी वो बहुत ज़्यादा रेप्लिकेशन करते हैं, बहुत ज़्यादा प्रतिकृति करते हैं। तो प्रयोगशाला में ऐसे कुछ रूपांतरित प्लाज्मिड बनाए गए हैं मानव द्वारा, जिनका उपयोग हम वाहक के द्वारा या वाहक के रूप में उनका उपयोग करते हैं। तो संशोधित प्लाज्मिड बना लिए गए हैं, जिसमें अपन उदाहरण पढ़ेंगे। देखिए, पी बी आर तीन सौ बाईस नंबर का एक प्लाज्मिड है जिसे पी यू सी नाइनटीन, इसके अलावा एक पी यू सी अट्ठारह भी होता है, अठारह और उन्नीस। इसके अलावा जैसे टी आई प्लाज्मिड, तो ये संशोधित किए हुए प्लाज्मिड है जिनका उपयोग हम वाहक के रूप में करते हैं। तो यहाँ पर एक उदाहरण पढ़ने वाले हैं P B R three two two. देखिए, एक प्लाज्मिड है जो कि प्रयोगशाला में बनाया गया है, रूपांतरित करके बनाया गया है और इसमें जो प्रतिकृति की क्षमता है वो अपार होती है, खूब प्रतिकृति करता है ये। तो P B R three three two मानव द्वारा रूपांतरित प्लाज्मिड है जो ई कोलाई क्लोनिंग वाहक के रूप में, यानी ई कोलाई जो होता है उसमें क्लोनिंग वाहक के रूप में सर्वप्रथम और सर्वाधिक प्रयोग में लाया गया वाहक है। तो अगर ई कोलाई में परपोषी कोशिका में क्लोनिंग वाहक के रूप में कोई वाहक इस्तेमाल होता है तो वो प्लाज्मिड है और सर्वाधिक प्रयोग में लिया जाने वाला कोई वाहक वो प्लाज्मिड है और वो सबसे ज़्यादा P B R three two two का इस्तेमाल किया गया है। इसे देखिए उन्नीस सौ सतहत्तर में कैलिफोर्निया जो विश्वविद्यालय है सैन फ्रांसिस्को में, वहाँ अमेरिका में, वहाँ एक हर्बर्ट बोयर की प्रयोगशाला है, उसमें बनाया गया था। तो इसको सतहत्तर में कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय सैन फ्रांसिस्को में हर्बर्ट बोयर की प्रयोगशाला में वैज्ञानिकों द्वारा बनाया गया है। इसका नाम देखिए बनाने वाले शोधकर्ताओं के नाम पर दिया गया है। जैसे पी का मतलब तो प्लाज्मिड है, फिर बी का मतलब है बोलीवर, ये के साइंटिस्ट थे, इसको बनाने वाले शोधकर्ता थे। और दूसरे हैं आर, जिसका नाम है रोड्रिगेज, ये भी एक शोधकर्ता थे। तो बी से तो बोलीवर, आर से रोड्रिगेज। और 322 नंबर का इनका जो ऑर्डर ऑफ सिंथेसिस था, ऑर्डर ऑफ आइसोलेशन यानी पृथक्करण का जो क्रम था इसका, वो है। तो ये ऑर्डर ऑफ सिंथेसिस है 322 नंबर का। तो इस तरह से उन्होंने इसका नाम दिया है पी बी आर तीन सौ बाईस। देखिए ये है अपना पी बी आर तीन सौ बाईस। ये एक वर्ताकार डीएनए है जिसके अंदर टोटल चार हजार तीन सौ इकसठ क्षारक अनुक्रम होते हैं या न्यूक्लियोटाइड होते हैं। ये इसके अंदर पूरी तीन चार हजार तीन सौ इकसठ क्षारक युग्म है। तो इसमें कुल चार हजार तीन सौ इकसठ क्षारक युग्म बेस पेयर्स होते हैं। और इसके द्वारा ये जो P B R three two two है, इसके द्वारा हम पंद्रह किलो बेस से छोटे डीएनए खंडों का क्लोन कर सकते हैं। पंद्रह किलो बेस का मतलब है पंद्रह हजार बेस पेयर से छोटे डीएनए खंडों को हम इसके साथ जोड़ सकते हैं और फिर उनको परपोषी कोशिका में स्थानांतरित करके क्लोन बना सकते हैं, उसकी क्लोनिंग कर सकते हैं। तो ये P B R three two two की संरचना है। देखिए इसमें क्या क्या होता है। तो अपने बुक के अंदर जो इसका चित्र दिया गया वो इस तरह से है कि इसमें देखिए एक तो Selectable मार्कर्स हैं जिसे हमने रेड कलर में दिखा रखा है। ये है एम्पिसिलिन प्रतिरोधी जीन, ये जीन है Selectable मार्कर्स की तरह काम करती है। इसी तरह से इधर है टेट्रासाइक्लिन प्रतिरोधी जीन, ये भी एक Selectable मार्कर्स की तरह काम करती है। टेट्रासाइक्लिन जीन के अंदर दो तरह की रेस्ट्रिक्शन साइट होती है, एक B A M H first के द्वारा की और एक एस ए एल साल फर्स्ट की रेस्ट्रिक्शन साइट मौजूद होती है। मतलब ये एंजाइम द्वारा काटे गए खंड को हम यहाँ पर जोड़ सकते हैं, या ये एंजाइम ऐसे कट करेंगे और वांछित डीएनए को हम यहाँ पर जोड़ते हैं। इसी तरह से एम्पिसिलिन जो प्रतिरोधी जीन है उसमें दो रेस्ट्रिक्शन साइट होती है, पी यू वी फर्स्ट की और पी एस टी फर्स्ट। ये सभी एंडोन्यूक्लियस एंजाइम होते हैं और इनकी ये रेस्ट्रिक्शन साइट्स है। इसी तरह से जैसे इको आर फर्स्ट की है दोनों जीन के बीच में, फिर क्ले फर्स्ट यानी सी एल फर्स्ट की है और फिर हिन डी थर्ड की यहाँ पर रेस्ट्रिक्शन साइट है। और दूसरी तरफ देखें तो इधर तो यहाँ पर हमने ये ग्रीन कलर में एक ओरी दिखा रखी है, ये ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन है। यहाँ से प्रतिकृति की शुरुआत होती है और इस तरह से शुरुआत करके ये यहाँ तक आकर फिर एक रेप्लिकेशन कर लेता है पूरा। और इसी के पास एक रोप होता है जो कि इस प्रतिकृति या ओरी को कंट्रोल करता है। इसको अपन रिप्रेसर ऑफ प्राइमर बोलते हैं, जो कि ओरी को कंट्रोल करेगा। और यहीं पर एक रेस्ट्रिक्शन साइट और होती है पी वी यू सेकंड। तो इस तरह से इस पर बहुत सारी रेस्ट्रिक्शन साइट होती है, अलग-अलग एंजाइम जो एंडोन्यूक्लियस एंजाइम है उनके द्वारा इस बनी हुई रेस्ट्रिक्शन साइट प्रतिबंधन स्थल इसके ऊपर पाए जाते हैं और वो उसको यहाँ से कट करेंगे और फिर अपना वांछित जो डीएनए होगा वो यहाँ से जोड़कर हम वाहक के रूप में इस्तेमाल करेंगे। तो आपको इसको इतना याद रखना है, यहाँ पर ओरी बना देनी है, एक जगह इसके पास में आपको आर ओ पी बना देना है जो ओरी को कंट्रोल करेगा। इसके बाद में एक बड़ी टेट्रासाइक्लिन जीन, इधर एक एम्पिसिलिन जीन, टेट्रासाइक्लिन में बी ए एम एच फर्स्ट और एस ए एल फर्स्ट की रेस्ट्रिक्शन साइट दिखानी है और एम पी के अंदर पी यू वी और पी एस टी की रिस्ट्रिक्शन साइट फर्स्ट वाले दिखा देनी है। इसके बाद दोनों के बीच में आपको इक्वार फर्स्ट, सी एल फर्स्ट और एच आई एन हिन जो डी थर्ड है उसकी रेस्ट्रिक्शन साइट दिखा देनी है। लगभग इस पर बारह रेस्ट्रिक्शन साइट मौजूद होती है, जिसमें अलग-अलग तरीके से हम वांछित जीन के टुकड़ों को वहां पर रेस्ट्रिक्शन साइट पर जोड़ सकते हैं। तो ये एक P B R three two two का चित्र है वर्ताकार। अगर हम इन, ये जो रेस्ट्रिक्शन साइट है इसका अगर हम नाम देखें तो इसका नाम देखिए किस तरह से होता है। अगर मैं इधर लिख दूं, चलो इसको अलग से बता देते हैं। जैसे ये है आपका कौन कौन से हैं, ये है एक तो सी तो है इको आर फर्स्ट, एक है सी एल ए फर्स्ट, एक है हिन डी थर्ड, एक एंजाइम है आपका ये साल फर्स्ट, एक है B E M H first, एक है पी वी यू फर्स्ट, एक है P S T, P S T first, ये एंजाइम है यहाँ पे, और एक है पी यू वी सेकंड।
पी यू वी फर्स्ट और सेकंड ये तो दोनों एक ही जीवाणु से प्राप्त होंगे। तो इस तरह से हम ये जो मेन मेन इसके रेस्ट्रिक्शन साइट है इसकी चर्चा देख लेते हैं एक बार। देखिए इको आर फर्स्ट जो एंडोन्यूक्लियस एंजाइम है वो एस्चेरिचिया कोलाई यानी ई कोलाई से प्राप्त होता है, ये आपको पता है। सी एल फर्स्ट एक जीवाणु है जिसका नाम है केरियोफेनोन, केरियोफेनोन लेटम, इससे प्राप्त होता है ये। तो केरियो से सी ले लिया, लेटम से एल ले लिया। इसी तरह से हिन डीठर है वो एक जीवाणु है हीमोफिलस, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी, ये एक जीवाणु होता है, इससे ये प्राप्त होता है। साल फर्स्ट है वो एक जीवाणु है स्ट्रेप्टोमाइसीज एल्बस, स्ट्रेप्टोमाइसीज एल्बस, इससे ये प्राप्त हुआ है। और बाम एच फर्स्ट एक जीवाणु है बेसिलस अमाइलोलिक्विफेशियंस, अमाइलोलिक्विफेशियंस, ये जीवाणु है, इससे ये निकाला गया है। और पीयूवी और पीयूवी फर्स्ट और पीयूवी जो सेकंड है ये दोनों कहाँ से निकाले गए हैं? ये एक एंजाइम है प्रोटियस, प्रोटियस वल्गेरिस, प्रोटियस वल्गेरिस। तो पी प्रोटियस से पी ले लिया, वल्गेरिस से वी यू ले लिया, इसको वल्गेरिस को अपन ऐसे लिखते हैं वल्गेरिस, वी यू एल, तो यहाँ से वी यू ले लिया। और P S T first, P S T का एक तो है प्रोविडेंसिया, प्रोविडेंसिया स्टुअर्टी, स्टुअर्टी ये है। तो प्रोविडेंसिया से पी ले लिया, स्टुअर्टी से एस टी ले लिया। तो ये रेस्ट्रिक्शन साइट होती है, यानी ये जो एंडोन्यूक्लियस एंजाइम की रेस्ट्रिक्शन साइट होती है ये इन इन जीवाणुओं से प्राप्त होती है अपन को। इको आर, इको आर फर्स्ट तो प्राप्त हो रहा था इकोलाई से, कैरियोफिनोन लेटम, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी, स्ट्रेप्टोमाइसिस एल्बस से, बेसिलस एमाइलोलिक्विफेशियंस जीवाणु, प्रोटियस वल्गेरिस और प्रोविडेंसिया स्टुअर्टी। तो ये सारी रेस्ट्रिक्शन साइट जो एंडोन्यूक्लियस एंजाइम साइट है वो इन जीवाणुओं से ये एंडोन्यूक्लियस एंजाइम अपन को प्राप्त होते हैं और वहाँ पर हम कट करके जो वांछित डीएनए है वो जोड़ सकते हैं। तो इस तरह से <clears throat> ये रेस्ट्रिक्शन साइट को आप ध्यान में रख सकते हो कि कौन कौन से जीवाणु से ये रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम अपन को प्राप्त होते हैं। तो ये अपना प्लाज्मिड का चित्र हो गया जिस पर विभिन्न तरह के रेस्ट्रिक्शन साइट मौजूद हैं और दो, देखिए दो Selectable मार्कर्स है, एम्पीसिलिन और टेट्रासाइक्लिन प्रतिरोधी जीन। तो देखिए अगर हम यहाँ पर टेट्रासाइक्लिन जीन के बीच में कोई वांछित डीएनए जोड़ते हैं तो टेट्रासाइक्लिन जीन को हम निष्क्रिय कर देंगे। तो फिर टेट्रासाइक्लिन का इस जीवाणु, इस प्लाज्मिड पर या इस जो जीवाणु होगा प्लाज्मिड युक्त, उस पर टेट्रासाइक्लिन से ये नष्ट हो जाएगा, क्योंकि ये टेट्रासाइक्लिन का प्रतिरोध नहीं कर पाएगा। यदि हम एम्पीसिलिन जीन के अंदर कोई जीन जोड़ते हैं तो एम्पीसिलिन को नष्ट कर देंगे, तो फिर एम्पीसिलिन से ये जीवाणु अपना बचाव नहीं कर पाएगा और उससे नष्ट हो जाएगा। तो इसके आधार पर हम पुनर्योगज और अपुनर्योगज जीवाणु कोशिकाओं की पहचान कर लेंगे। तो वो इस तरह से ये दोनों Selectable मार्कर्स की तरह काम करेगी। तो ये था अपना P B R three two two का नामांकित चित्र। नेक्स्ट पढ़ लेते हैं। देखिए पी बी आर थ्री तीन सौ बाईस में दो प्रतिजीवी की प्रतिरोधी जीन यानी एम्पीसिलिन आर यानी रेसिस्टेंट, एम्पीसिलिन रेसिस्टेंट और टेट्रासाइक्लिन रेसिस्टेंट जीन पाए जाते हैं। एम्पीसिलिन जिसे एम पी आर को एम्पीसिलिन प्रतिरोधी जीन बोलते हैं और टेट आर को टेट्रासाइक्लिन प्रतिरोधी जीन। मतलब इन ये जीन जब तक मौजूद होगी इस जीवाणु पर इन दोनों एंटीबायोटिक का कोई असर नहीं होगा, क्योंकि ये दोनों जीन उस प्रतिजीवी की या एंटीबायोटिक का प्रतिरोध कर लेगी, उससे खुद को बचा लेगी। अब विजातीय डीएनए खंड को इन दोनों प्रतिजीवी प्रतिरोधी जीनों में से एक में स्थित क्लोनिंग स्थल या प्रतिबंधन स्थल या पहचान स्थल पर जोड़ा जाता है। अब देखिए हम कोई भी विजातीय डीएनए खंड लें या वांछित डीएनए लें और इन दोनों के बीच में कहीं पर जोड़ दें तो जिस जीन के बीच में जोड़ेंगे वो नष्ट हो जाएगी। तो उदाहरण के लिए एक उदाहरण लेते हैं अपन। यदि विजातीय डीएनए को यदि विजातीय डीएनए को वाहक P B R three two two में स्थित टेट्रासाइक्लिन प्रतिरोधी जो जीन है टेट आर उसके स्थल से जोड़ा जाता है, तो अगर टेट्रासाइक्लिन जीन के बीच में जोड़ दिया तो क्या होगा, तो बनने वाला जो पुनर्योगज प्लाज्मिड है उसकी टेट्रासाइक्लिन प्रतिरोधकता समाप्त हो जाती है, क्योंकि हमने टेट, टेट, टेट्रासाइक्लिन जीन को काट दिया है, उसकी जगह एक वांछित डीएनए जोड़ दिया है, तो इसको हमने निष्क्रिय कर दिया है। तो ये इसकी टेट्रासाइक्लिन प्रतिरोधक समाप्त क्यों हो गई, क्योंकि हमने विजातीय डीएनए का निवेशन यानी उसको जोड़ दिया है, तो निवेशन के कारण हमने इसकी प्रतिरोधकता नष्ट कर दी है। लेकिन एम्पीसिलिन के लिए प्रतिरोधकता बनी रहती है, क्योंकि एम्पीसिलिन के लिए क्यों बनी रहती है, क्योंकि एम्पीसिलिन को हमने वैसा का वैसा रखा है।
कैसे? कि जैसे हमने ये प्लाज्मिड था और यहाँ पर टेट्रासाइक्लिन की ये जीन थी और ये इधर एम्पीसिलिन की रेजिस्टेंट जीन है और ये टेट्रासाइक्लिन की जीन है, तो हमने कोई वांछित जीन लिया डीएनए और यहाँ जोड़ दिया, तो हमने इसको मतलब है हमने इस टेट टेट्रासाइक्लिन प्रतिरोधी जीन को काट काटा है यहाँ पर, इसको निष्क्रिय कर दिया है, तो इससे फिर ये जीवाणु अपना बचाव नहीं कर पाएगा क्योंकि इसकी प्रतिरोधकता खत्म हो चुकी है। हमने इसको काट कर बीच में कोई अन्य डीएनए जोड़ दिया है। एम्पीसिलिन को हमने ऐसा का ऐसा रखा है, इसलिए एम्पीसिलिन पर कोई दिक्कत नहीं है, ये अपना प्रतिरोध जारी रखेगी। तो हम ये कह रहे हैं कि एम्पीसिलिन के लिए प्रतिरोधकता बनी रहती है क्योंकि हमने वो जीन वैसे के वैसे रखी है। इस आधार पर हम पुनर्योगज और अपुनर्योगज यानी रिकॉम्बिनेंट एंड नॉन रिकॉम्बिनेंट की पहचान कर सकते हैं। क्योंकि कैसे करेंगे? क्योंकि पुनर्योगी जो होगा वो एम्पीसिलिन युक्त माध्यम में वृद्धि करेगा, क्योंकि एम्पीसिलिन तो उसके वैसे के वैसे प्रेजेंट है, तो वो एम्पीसिलिन माध्यम में तो वृद्धि कर लेगा, वो टेट्रासाइक्लिन युक्त माध्यम में वृद्धि नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि हमने टेट्रासाइक्लिन को एक डीएनए जोड़कर नष्ट कर दिया है, तो टेट्रासाइक्लिन से ये अपना बचाव नहीं कर पाएगा और पुनर्योगज है वो टेट्रासाइक्लिन युक्त माध्यम में नष्ट हो जाएगा, वृद्धि करेगा ही नहीं, केवल वो एम्पीसिलिन में वृद्धि करेगा। तो इस तरह से अपन को पता चला जाएगा कि यदि टेट्रासाइक्लिन में वृद्धि नहीं हो रही है, एम्पीसिलिन में वृद्धि हो रही है, इसका मतलब है वो पुनर्योगज कोशिका है। जबकि अपुनर्योगज जो नॉन रिकॉम्बिनेंट होते हैं वो दोनों प्रतिजीवी के माध्यम में सामान्य रूप से वृद्धि करेगा, क्योंकि अपुनर्योजी होगा, नॉन रिकॉम्बिनेंट होगा, तो उसमें किसी भी तरह का हमने कहीं पर भी वो डीएनए खंड है वो जुड़ा नहीं है, तो इसलिए वो दोनों ही प्रतिजीवी की जो जीन होगी वो उसकी सामान्य रहेगी और दोनों के प्रति वो अपना बचाव करेगा। अर्थात पुनर्योगज जो होंगे वो केवल एक प्रतिजीवी के माध्यम में वृद्धि करेगा, और कौन से? केवल एक का मतलब केवल एक, वो भी कौन से? एम्पीसिलिन आर वाले में वृद्धि करेगा। जबकि अपुनर्योजक होगा वो दोनों प्रतिजीवी के माध्यम में वृद्धि करता है, क्योंकि यहाँ पर हमने दोनों जीन को किसी भी जीन में हमने डीएनए नहीं जोड़ा है। अपुनर्योजी का मतलब हो गया उसमें डीएनए जुड़ा ही नहीं है, वांछित जीन जुड़ा ही नहीं है। जबकि पुनर्योगज का मतलब है वांछित जीन जुड़ा था, अब जिस जीन में जुड़ेगा वो काम करना बंद कर देगी, निष्क्रिय हो जाएगी और उसमें फिर वो जीवाणु कोशिका वृद्धि नहीं कर पाएगी। इस प्रकार प्रतिजीवी की प्रतिरोधी जीनों को वर्णयोग्य चिन्ह देखिए Selectable मार्कर्स की तरह प्रयुक्त करते हैं। तो हम जो प्रतिरोध प्रतिजीवी की प्रतिरोधी जीन है दो, एम्पीसिलिन और टेट्रासाइक्लिन जीन, इनको अपन Selectable मार्कर्स यानी वर्णयोग्य चिन्ह के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं और ये पता लगा सकते हैं कि कौन सी जीन, कौन सी जीवाणु कोशिका रूपांतरित हुई या नहीं हुई, या कौन सी जीवाणु कोशिका पुनर्योजी है या दूसरी पुनर्योगज नहीं है। अब देखिए प्रतिजैविक प्रतिरोधी जीन के निष्क्रियकरण के कारण प्रति पुनर्योगज का चयन करना एक जटिल प्रक्रिया है, क्योंकि अगर हम प्रतिजीवी का निष्क्रिय करेंगे बीच में डीएनए का टुकड़ा जोड़कर, तो फिर हमें उनको अलग अलग एंटीबायोटिक डालकर देखना पड़ेगा कि क्या वो पुनर्योगजन सफल हुआ या नहीं हुआ, क्योंकि इसमें दो प्लेटों माध्यम में भिन्न भिन्न प्रतिजीवी की होता है। दो प्लेट होगी, माध्यम होंगे जिनमें अलग अलग प्रतिजीवी की होगा, और फिर उनको हम एक साथ प्लेटिंग की आवश्यकता होती है, यानी उनको बार बार एक बार एम्पिसिलिन में, एक बार टेट्रासाइक्लिन में एक्सपेरिमेंट करके देखेंगे कि ये जीवाणु कोशिका कौन से माध्यम में वृद्धि कर रही है और कौन से माध्यम में वृद्धि नहीं कर रही है। तो उससे अपन पता लगाएंगे कि पुनर्योगज हुआ है या नहीं हुआ है। लेकिन ये थोड़ी सी जटिल प्रक्रिया है। इसको देखते हुए हम क्या कर रहे हैं, कुछ दूसरे वैकल्पिक Selectable मार्कर्स का उपयोग करेंगे। तो इसको देखते हुए दूसरे वैकल्पिक वर्ण योग्य चिन्हों का विकास किया गया है ताकि अधिक सरलता से हम पुनर्योगज और अपुनर्योगज में विभेद कर सकें। तो हमें ज़्यादा दिक्कत नहीं हो, ज़्यादा जैसे प्रतिजीवी को बार बार एक्सपेरिमेंट की जरूरत नहीं पड़े, तो हम कुछ दूसरे Selectable मार्कर्स की भी मदद ले सकते हैं पुनर्योगज और अपुनर्योगज को छांटने में। तो देखिए, हम कुछ वैकल्पिक Selectable मार्कर्स की सहायता से हम पुनर्योगज और अपुनर्योगज को और अधिक सरलता से भेद कर सकते हैं। तो वो वर्ण दूसरे वैकल्पिक Selectable मार्कर्स कौन से हैं उसके बारे में भी अपन देखते हैं। तो जो कुछ वैकल्पिक दूसरे Selectable मार्कर्स होंगे, देखिए वो कुछ इस आधार पर काम करेंगे। तो जो ये वैकल्पिक वर्णयोग्य चिन्ह या जो Selectable मार्कर्स होते हैं वो पुनर्योगज और अपुनर्योगज से इस आधार पर हम अलग करेंगे कि एक वर्णोत्पादकी या क्रोमोजेनिक पदार्थ युक्त माध्यम में, यानी हम उनको एक ऐसा माध्यम देंगे जिसके अंदर एक क्रोमोजेनिक पदार्थ होगा, यानी वर्णों को उत्पाद की, यानी वर्ण यानी कलर देगा, वो कलर का उत्पादन करेगा। तो वो कलर जैसे नीला और सफ़ेद है, तो वो किस तरह से कलर का उत्पादन करेंगे या नहीं करेंगे, तो उसकी उपस्थिति के आधार पर हम पुनर्योगज और अपुनर्योगज में फर्क कर लेंगे। कैसे कि हम एक माध्यम दे देंगे एक प्लेट के अंदर, जिसके अंदर कुछ वर्णोत्पाद की क्रोमोजेनिक पदार्थ होगा, क्रोमोजेनिक पदार्थ। इस माध्यम में हम ग्रोथ करवाएंगे उससे पुनर्योग जो जीवाणु है जिसके अंदर हम आरडीएनए डाल रहे हैं, तो उसमें अपन देखेंगे ग्रोथ जब होगी तो जो नीले रंग की कॉलोनी बनेगी वो तो है पुनर्योगज की बनेगी, और जो व्हाइट कलर की कॉलोनी बनेगी वो पुनर्योगज की बनेगी। तो वो कैसे बनेगी वो अपन देखते हैं। देखिए, तो एक कलर के आधार पर यानी वर्ण उत्पादन के आधार पर हम ये पता लगा लेंगे कि पुनर्योगज या अपुनर्योगज। देखिए, एक जीन होती है बीटा गैलेक्टोसाइड जीन, जो कि एक एंजाइम बनाएगी, बीटा गैलेक्टोसाइड एंजाइम।
ये एंजाइम क्या करता है, जो हमने माध्यम में क्रोमोजेनिक पदार्थ लिया है उसके साथ मिलकर ये नीला रंग देता है। और बीटा गैलेक्टोसाइड एंजाइम बनता है बीटा गैलेक्टोसाइड बनाने वाली जीन से, जो कि एक संरचनात्मक जीन होती है, उसके द्वारा ये बनता है। तो जब विजातीय डीएनए खंड का निवेशन मान लीजिए हम बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम बनाने वाली जीन के मध्य कर दिया जाता है, यदि हम जो डीएनए ले रहे हैं वांछित डीएनए, उसका निवेशन यानी उसको हम प्लाज्मिड में बीटा गैलेक्टोसाइड एंजाइम बनाने वाली जीन के मध्य कर दिया, तो हमने क्या किया, फिर हमने बीटा गैलेक्टोसाइड बनाने वाले जीन को निष्क्रिय कर दिया है। तो हम यहाँ पर यही कह रहे हैं कि जब विजातीय डीएनए खंड का निवेशन बीटा गैलेक्टोसाइड एंजाइम बनाने वाली जीन के मध्य कर दिया है, कर दिया जाता है, तो इससे बने पुनर्योगज डीएनए का बीटा गैलेक्टोसाइड एंजाइम बनाने वाली जीन निष्क्रिय हो जाती है। क्यों हो गई ये जीन निष्क्रिय? क्योंकि हमने जीन के बीच में तो वो विजातीय डीएनए खंड जोड़ दिया है, तो बीटा गैलेक्टोसाइड एंजाइम बनाने वाली जीन निष्क्रिय हो जाती है। और इसे हम क्या कहते हैं, निवेशी निष्क्रियता यानी इंसर्शनल इनएक्टिवेशन कहते हैं। निवेशी निष्क्रियता कैसे हुई? विजातीय डीएनए खंड के जोड़ने से बीटा गैलेक्टोसाइड एंजाइम बनाने वाले जीन को हमने निष्क्रिय कर दिया है। अब निष्क्रिय करने से उपरांत क्या होगा, बीटा गैलेक्टोसाइड एंजाइम बनेगा नहीं, और बीटा गैलेक्टोसाइड एंजाइम नहीं बनेगा तो क्रोमोजेनिक पदार्थ की उपस्थिति में भी नीला रंग नहीं आएगा। तो इसका अर्थ है कि बीटा गैलेक्टोसाइड एंजाइम नहीं बन रहा है, इसका मतलब विजातीय खंड जुड़ चुका है, यानी पुनर्योगज बन चुका है। तो निवेशी निष्क्रियता हो गई, हमने जो विजातीय डीएनए का टुकड़ा था वो बीटा गैलेक्टोसाइड एंजाइम बनाने वाली जीन के बीच में जोड़ दिया, तो बीटा गैलेक्टोसाइड बनाने वाली जीन निष्क्रिय हो जाती है, इसे निवेशी निष्क्रियता कहते हैं। इस स्थिति में नीले रंग की कॉलोनी नहीं बनती है। क्यों नहीं बनी? क्योंकि एंजाइम नहीं बना, बीटा गैलेक्टोसाइड एंजाइम नहीं बना तो क्रोमोजेनिक पदार्थ के कारण उपस्थिति में वो नीला रंग नहीं देगा। इसे पुनर्योगज कॉलोनी के रूप में पहचानते हैं। तो देखिए ये नीले रंग की कॉलोनी नहीं बनी तो व्हाइट कलर की कॉलोनी बनेगी, नीले रंग की तो नहीं बनेगी लेकिन व्हाइट कलर की कॉलोनी बनती है, तो व्हाइट कलर को हम कलर नहीं मानेंगे। यदि प्लाज्मिड में विजातीय डीएनए खंड का निवेशन नहीं करते हैं, तो मान लीजिए हमने निवेशन नहीं किया तो क्या होगा, बीटा गैलेक्टोसाइड एंजाइम बनाने वाली जीन निष्क्रिय नहीं होती है, वैसी की वैसी रहती है, तो बीटा गैलेक्टोसाइड एंजाइम बन जाता है जो क्रोमोजेनिक पदार्थ की उपस्थिति में वो क्या करेगा, वो क्रोमोजेनिक पदार्थ की उपस्थिति में नीले रंग की कॉलोनी बना लेता है। और ये क्या होती है, इसे हम अपुनर्योगज या नॉन रिकॉम्बिनेंट के रूप में पहचानते हैं। तो देखिए यानी नीले रंग की कॉलोनी तो बनेगी तो वो तो होगा अपुनर्योगज, जिनको अपन बोलेंगे नॉन रिकॉम्बिनेंट बोलेंगे उनको। और जो सफ़ेद कॉलोनी बनेगी बिना रंग वाली उसको अपन बोलेंगे रिकॉम्बिनेंट। तो इस तरह से हम कलर को देखकर पता लगा सकते हैं, देखिए कि वो पुनर्योगज है या अपुनर्योगज है। तो ये और ज़्यादा अपन को सरलता से पुनर्योगज और अपुनर्योगज में भेद करने में मदद करते हैं। देखिए हमने एक बीटा गैलेक्टोसाइड बनाने वाले जीन का इस्तेमाल किया है, उसके बीच में अगर डीएनए जोड़ते हैं तो एंजाइम नहीं बनेगा, एंजाइम नहीं बनेगा तो नीला रंग नहीं बनेगा, क्योंकि हमने यहाँ पर पहले लिख दिया है कि अगर एंजाइम बनेगा तो ये क्रोमोजेनिक पदार्थ जो हमने माध्यम में लिया है उसके साथ मिलकर नीला रंग देगा। तो ये एंजाइम अगर बनेगा नहीं तो नीला रंग नहीं बनेगा, एंजाइम बनेगा तो नीला रंग बन जाएगा। अब एंजाइम कब बनेगा? जब हम विजातीय डीएनए खंड इसके बनाने वाले जीन के में नहीं जोड़ेंगे तब तो नीला रंग बन जाएगा। अगर हमने विजातीय डीएनए जोड़ दिया है तो नीला रंग नहीं बनेगा। तो जोड़ने का मतलब ये है कि हमने पुनर्योगज तैयार कर लिया है। तो इस तरह से केवल कॉलोनी का कलर देख के हम ये पता लगा सकते हैं कि यहाँ पर पुनर्योगज है या अपुनर्योगज। तो इस तरह से हम एक अतिरिक्त वैकल्पिक Selectable मार्कर्स की तरह बीटा गैलेक्टोसाइड जीन का इस्तेमाल कर रहे हैं। किसका इस्तेमाल कर रहे हैं? बीटा गैलेक्टोसाइड जीन का, और कॉलोनी का रंग देखकर हम इसे पता लगा सकते हैं। बाकी के आप वीडियो देखना चाहिए तो आप प्लेलिस्ट में प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ पर अपना एक हेडलाइन है क्लास बारह बायोलॉजी एनसीईआरटी, तो उसमें अभी तक जितने भी अस्सी नब्बे वीडियो बनाए जा चुके हैं वो इसके अंदर एक जगह है, आप उन वीडियो को देख सकते हो। तो प्लेलिस्ट में जाकर आप जो बाकी के लेसन पहला, दूसरा, तीसरा या छठवां लेसन या नौवां लेसन है उसको आप देख सकते हो प्लेलिस्ट में जाके। Thank you.